देखिए, एक शब्द है तरबियत देना। तो इस वीडियो में तरबियत देना को हिंदी में क्या बोलते हैं और इंग्लिश में क्या अर्थ और मतलब होता है, दोनों में जानेंगे। एग्जाम्पल से सेंटेंसेस में शब्द को यूज करके अच्छी तरह से समझेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं क्या मतलब होता है तरबियत देना का। देखिए, तरबियत देना जो है ये एक वर्ब है, मतलब क्रिया है, और मतलब होता है किसी को तालीम देना, ट्रेनिंग देना, सिखाना, तैयार करना, विनयशील बनाना, ताड़ना, अच्छे बुरे की तमीज़ सिखाना, गलत या बुरे काम के लिए दंडित करना, मतलब तरबियत देना। इंग्लिश में तरबियत देना को बोलते हैं train, teach, educate, discipline, coach, civilize, tutor, instruct, prepare by exercise and it is. मतलब और भी इंग्लिश में इसके शब्द हो सकते हैं तरबियत देने के। एग्जाम्पल से सेंटेंसेस में समझते हैं शब्द को अच्छी तरह से। जैसे बोलेंगे आम बोलचाल में, तो इस तरह से शब्द को प्रयोग करेंगे हम लोग कि यहीं पर उनकी तालीम और तरबियत हुई और यहीं पर उन्होंने अपनी पहली नौकरी की। मतलब इंग्लिश में it was here that he received his education and training and it was here that he did the his first job. दूसरा एग्जाम्पल, उन्होंने अपने बच्चों की तरबियत बड़े ही सलीके से की है। मतलब इंग्लिश में he has trained his children very well. तो ट्रेन का मतलब होता है किसी चीज़ के लिए तरबियत देना। ठीक है, तो मैंने अपने तरबियत देना शब्द को हिंदी और इंग्लिश में एग्जाम्पल के साथ में अच्छी तरह से समझ लिया है। Thanks for watching Educare desk.